अगर आपकी डिलीवरी डेट दिसंबर, जनवरी, फरवरी के बीच में है तो आपको किन बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए, आइए जानते हैं। नमस्कार, मैं डॉक्टर संजीवनी शीतल टोंगसे संजीवन गर्भ संस्कार में आपका स्वागत करती हूँ। सर्दी के मौसम में यदि आपकी डिलीवरी डेट है तो आपको ठंड से खुद का और आने वाले नन्हे शिशु का भी ख्याल रखना है। दिसंबर, जनवरी इन महीनों में ठंड ज़्यादा रहती है क्योंकि सर्दियों के दौरान जन्मे बच्चों को ठंड लगने का खतरा भी इस दौरान बना रहता है। ठंडी के मौसम में नवजात शिशु को अपने आप को बाहरी ठंड के वातावरण से खुद को एडजस्ट करना होता है और यह शिशु के लिए मुश्किल हो जाता है। ऐसे में माँ को कुछ सावधानियों के साथ अपने शिशु को ठंड से बचाना है और अपने आप की भी केयर करनी है। सबसे पहले तो ठंडी के मौसम में आपके स्किन की केयर आपको करनी है। ठंडी के मौसम में वातावरण में नमी कम हो जाती है, जिससे त्वचा ड्राई हो जाती है और उसमें खिंचाव उत्पन्न होता है और फिर रूखापन भी आ जाता है। इसीलिए आपको अपनी त्वचा को कोकोनट ऑयल, आलमंड ऑयल या मॉइस्चराइज़र लगाना चाहिए। आप हल्के गर्म पानी से नहा सकती है और जितना हो सके केमिकल्स रहित सौम्य साबुन का इस्तेमाल आपको करना है। ठंड के मौसम में आपको भरपूर पानी पीना है ताकि आपका शरीर हाइड्रेटेड रहे। सर्दियों में फ्लू का खतरा बढ़ जाता है और अगर आपकी डिलीवरी हुई है तो अभी शिशु को भी फ्लू होने का खतरा बढ़ जाता है। इसीलिए छोटे बच्चों को डॉक्टर की सलाह अनुसार फ्लू का वैक्सीन आप लगवा सकती है और अपना वैक्सीन भी आपको समय पर कराना है। डिलीवरी की सही व पूर्ण जानकारी पहले ही प्राप्त करें ताकि आप मेंटली और फिजिकली डिलीवरी के लिए प्रिपेयर हो सके। हॉस्पिटलाइज होने के लिए अपनी और शिशु की बैग भर के रखें। ठंडी के मौसम के कारण आपको ध्यान रखना है, बैग में आपके लिए स्वेटर, मफलर, सॉक्स डालना ना भूले। इसी तरह से शिशु के लिए भी टोपी, स्वेटर और सॉक्स बच्चे के बैग में डालना ना भूले। लेबर पेन को आपको अच्छे से समझना है ताकि जब आपको लेबर पेन स्टार्ट हो आप आराम से रिलैक्सली हॉस्पिटलाइज हो सके और डिलीवरी को अच्छे से फेस कर सके। ध्यान रहे, ठंडी के मौसम में आपको कुछ देर तक सूरज की धूप में रोज बैठना है, जिससे आपके शरीर में विटामिन डी की कमी ना हो। बहुत बार देखा जाता है डिलीवरी के बाद माँ को अपने नवजात शिशु के साथ घर में भीतर ही रहना पड़ता है, जिससे माँ को पोस्टपार्टम डिप्रेशन की समस्या का सामना करना पड़ सकता है। ऐसी सिचुएशन उत्पन्न ना हो, इसके लिए बाकी फैमिली मेंबर्स ने भी न्यू मॉम को साथ देना है।
सपोर्ट करना है ताकि उसे अकेलापन महसूस ना हो। सर्दियों में जन्मे बच्चों को रिस्पिरेटरी इन्फेक्शन का खतरा भी बढ़ जाता है, इसीलिए पहले ही नवजात शिशु की अच्छी तरह से देखभाल आपको करनी है। मगर ध्यान रखें, सर्दियों से बचने के लिए बच्चे को बहुत सारे कपड़े आपको नहीं पहनाने हैं, ना ही उसे अधिक कपड़ों से ढकना है, क्योंकि यदि हम बहुत सारे कपड़ों से शिशु को ढकते हैं तो वह कंफर्टेबल फील नहीं करेगा और उसे सांस लेने की दिक्कत भी हो सकती है। इसके अलावा नवजात शिशु को समय पर टीकाकरण आपको कराना है और आवश्यकता पड़ने पर अपने पेडियाट्रिशियन को भी दिखाएं। इस तरह से दिसंबर, जनवरी और फरवरी में डिलीवरी यदि होती है तो माँ ने अपना और होने वाले शिशु का ख्याल रखना है। साथ ही एक महत्वपूर्ण बात, आपके शिशु को आप मनचाहे गुणों से युक्त सुंदर, सुदृढ़, तेजस्वी और सद्गुणों से परिपूर्ण बना सकती है। इसके लिए आप संजीवन गर्भ संस्कार से भी जुड़ सकती है। आप मुझे कॉल तथा व्हाट्सएप भी कर सकती है। तो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, एंजॉय करें प्रेगनेंसी का हर क्षण संजीवन गर्भ संस्कार के साथ। धन्यवाद।